भारत में एक तरफ जहां क्रिकेट प्रेमी 14 अक्टूबर को होने वाले वर्ल्ड कप मैच में पाकिस्तान के खिलाफ रोमांचक मैच को लेकर जोश में हैं, तो वहीं कुछ फैंस ने social media पर भारत पाकिस्तान मैच को boycott करने की एक अलग मुहिम छेड़ दी है। भारत पाकिस्तान मैच का ये विरोध कश्मीर में हुए हालिया आतंकी हमले के तार कथित तौर पर पाकिस्तान से जुड़े होने की वजह से हो रहा है। शनिवार को होने वाले इस high voltage world cup match से पहले फैंस ने social media पर इस मैच को boycott करने की धमकी दी है। इन लोगों ने पाकिस्तान पर आतंकवाद में शामिल होने का आरोप लगाते हुए एक बार फिर से boycott ट्रेंड्स की बाढ़ लाते हुए यह बहस छेड़ दी है कि क्या खेल और राजनीतिक संबंधों को अलग अलग रखा जा सकता है। इससे पहले 13 सितंबर को कश्मीर के अनंतनाग जिले में आतंकवादियों के साथ मुठभेड़ में राष्ट्रीय राइफल्स यूनिट में तैनात भारतीय सेना के एक कर्नल, मेजर और पुलिस उपाधीक्षक शहीद हो गए थे। एएनआई की रिपोर्ट के मुताबिक भारत ने वर्ल्ड कप में अपने मैचों के लिए पाकिस्तानी खिलाड़ियों का बड़े गर्मजोशी के साथ स्वागत किया था, जिसकी तस्वीरें और वीडियो इस मुठभेड़ के बाद वायरल हुए थे। इस मामले को लेकर कई लोगों ने सवाल उठाया है कि जब पाकिस्तान की ओर से आतंकवादी घटनाएं जारी हैं तो पाकिस्तानी खिलाड़ियों की इतनी खातिरदारी क्यों की जा रही है, जबकि इससे भारत में विशेषकर सैनिकों, सुरक्षा और पुलिस बलों की जान माल की हानि हो रही है। ये आप कुछ प्रतिक्रिया देख सकते हैं कि किस तरीके से लोग भारत और पाकिस्तान के मैच को boycott करने की मांग जोरों शोरों से कर रहे हैं। इस बीच भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में भारत पाकिस्तान के मैच से पहले एक म्यूजिकल शो करवाएगा, जिसे इस मेगा टूर्नामेंट की ओपनिंग सेरेमनी माना जा रहा है। इस खास इवेंट में शंकर महादेवन, सुखविंदर सिंह और अरिजीत सिंह जैसे सिंगर्स के प्रदर्शन करने की उम्मीद है। कई फैंस बीसीसीआई के इस कदम से भी नाराज है, खासकर तब जबकि आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप के लिए कोई उद्घाटन समारोह नहीं हुआ था। दोस्तों, इस मामले पर आप लोगों की क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। खबर पसंद आई तो इसे अधिक से अधिक शेयर जरूर करें और क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।